नमस्कार, मैं शिवम प्रेरणा, आप देख रहे हैं ek news24. वैसे तो हमारे समाज में कुरीतियां दिन प्रतिदिन बढ़ती ही जा रही है, लेकिन फिर भी कानूनी पचड़ों की बात करें तो कानून का भी इतना ज़्यादा अब मिसयूज होने लगा है कि इसका कहना ही नहीं है। दरअसल सोमवार की बात है जब Kolkata High Court ने एक अहम फैसला सुनाया है, जिसमें Kolkata High Court ने एक बात कही कि 498 ए आईपीसी की धारा 498 जब बनाया गया था तो उसका एक उद्देश्य था कि समाज में हो रही कुरीतियों को, बुराइयों पर अंकुश लगाया जा सके, लेकिन अब जितने तेजी से इस धारा का मिसयूज किया जा रहा है इसका कुछ कहना ही नहीं है। यानी कि कहीं ना कहीं हमारे कानून का कैसे गलत इस्तेमाल होता है ये साफ तौर पर हम अपने समाज में ही देख सकते हैं। जैसे बात करते हैं हम अगर S C S T act की या बात करते हैं 498 ए की, जो दहेज संबंधी कानून है, इसका जितने तेजी से इस्तेमाल हो रहा है, गलत तरीके से इस्तेमाल हो रहा है, जाहिर सी बात है कि ये समाज में जो है कानून के डर को खत्म करने वाला होते जा रहा है। साफ तौर पर यहाँ पर Kolkata High Court ने यही बात कही है कि कुछ चीज़ों को हम समाज के दायरे को बनाने के लिए लाते हैं, लेकिन उसका किस तरीके से गलत इस्तेमाल होता है ये भी हमें उसी समाज में देखने को मिलता है। और इसको लेकर Kolkata High Court ने एक सख्त टिप्पणी की है। उन्होंने क्या कुछ कहा है, पहले चलिए खबर को एक बार विस्तार से बता देते हैं। Kolkata High Court ने सोमवार को एक केस की सुनवाई करते हुए कहा कि दहेज जैसी बुराई को समाज से खत्म करने के लिए आईपीसी की धारा 498 ए को लाया गया था, लेकिन इसके गलत इस्तेमाल ने कानूनी आतंकवाद यानी कि लीगल टेररिज्म को बढ़ा दिया है। जस्टिस शुभेंदु सामंत ने एक महिला की उसके ससुराल पक्ष के खिलाफ याचिका रद्द करते हुए कहा कि इसे महिलाओं के कल्याण के लिए लाए गए थे, लेकिन अब इसके झूठे मामले बहुत ज्यादा आ रहे हैं, इसका गलत इस्तेमाल खूब हो रहा है। महिला की याचिका में शारीरिक और मानसिक यातना का आरोप साधारण लग रहा है। गवाहों के बयान ऐसे किसी तथ्य का खुलासा नहीं करते जिसमें आरोपी पति को फंसाया जा सकता है। केस डायरी के मेडिकल प्रिस्क्रिप्शन में भी महिला के शरीर पर किसी चोट का जिक्र नहीं है। कोर्ट ने यह भी कहा कि एक पड़ोसी ने पति पत्नी के झगड़े के बारे में बस सुना है। दो व्यक्तियों के झगड़े का मतलब यह नहीं कि कौन हमलावर था या कौन पीड़ित है। दहेज प्रथा का मामला केवल निजी दुश्मनी निकालने के लिए लगाया गया है, इसलिए मौजूदा हालात के तहत याचिका को रद्द करना ही सही है, नहीं तो केस जारी रखना अदालत के वक्त की बर्बादी होगी। बता दें कि पूरा मामला कुछ इस प्रकार से है कि पति से अलग रह रही एक महिला ने पहली बार अक्टूबर 2017 में पति के खिलाफ मानसिक और शारीरिक क्रूरता का आरोप लगाते हुए मामले को दर्ज कराया था। इसके बाद पुलिस ने कुछ गवाहों और पड़ोसियों के बयान दर्ज किए, लेकिन अदालत ने इन्हें काफी नहीं माना। महिला ने दिसंबर 2017 में एक और शिकायत दर्ज की। इस बार उसने पति के परिजन का नाम लेते हुए उन पर क्रूरता करने और मानसिक शारीरिक यातना देने का बड़ा आरोप लगा दिया। तो जिस तरीके से आप सुन पा रहे हैं कि Kolkata High Court इस पूरे मामले को लेकर किस तरह से सख्त रवैये को अपनाना सही समझा, जिस तरह से आप सुन पा रहे हैं कि दहेज प्रथा के कानून का गलत इस्तेमाल किया जा रहा है और ये हमारे समाज में आए दिन देखने को मिलता है। जब कभी किसी घर में कलह हो जाता है तो महिला इसे हथियार की तरह इस्तेमाल करती है और कहीं ना कहीं कोर्ट में ऐसे अपवाद कितने ज़्यादा पड़े हुए हैं, जिस वजह से Kolkata High Court को एक अहम फैसला सुनाना पड़ा, जिसमें तमाम सबूतों को देखते हुए, गवाहों को देखते हुए Kolkata High Court ने इस केस को रद्द करना ही सही समझा। और यहाँ पर साफ तौर पर Kolkata High Court ने एक बात कही है कि अगर इस तरीके का केस कोर्ट में होता है तो कहीं ना कहीं ये समय की बर्बादी है और जिस तरीके से लोग कानूनन टेररिज्म यानी कि कानूनी रूप से जो अपराध करते जा रहे हैं, क्योंकि 498 का जितना गलत इस्तेमाल हो रहा है साफ तौर पर जाहिर होता है कि कहीं ना कहीं कानून का जो है गलत तरीके से इस्तेमाल किया जा रहा है और कानूनन उसे अपराध बनाया जा रहा है। क्योंकि अगर कोई कानून बनता है किसी के न्याय के लिए और उसको हम गलत तरीके से उपयोग में लाते हैं तो जाहिर सी बात है कि उस कानून पर से लोगों का विश्वास उठने लगता है और समाज जो है धीरे धीरे उसी कानून को गलत तरीके से इस्तेमाल करने के लिए आदतन मजबूर हो जाता है। फिलहाल इस वक्त के खबर में इतना ही, और भी ऐसे ही तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए हमारा चैनल ek news 24। हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए। हमारे वीडियोज पसंद आते हैं तो शेयर जरूर कीजिए। धन्यवाद।